नमस्कार तरूस दूस में आप सभी का स्वागत है चैने की पानी के समस्या इतनी जादा गंभीर हो चली है कि हर इंसान के जहन में सिर्फ एक सवाल उठ रहा है कि चैने में बारिश कब आएगी जो कोई भी इस सवाल के पीछे जा रहा है वो इंटरनेट पे सोशल मीडिया प पीछे अपनी चानबीन शुरू करी चानबीन जब शुरू करी तो हमें एक इनसान मिले जिनका नाम है प्रदीप जॉन इनको चन्नवी में बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं यानि साड़े छे लाक से भी ज्यादा फॉलोवर्स इनके सिर्फ और सिर्फ फेस्बुक पे हैं यह कोई वेदर रिपोर्टर नहीं है लेकिन यह बारिश के पीछे जाते हैं यानि बहुत सारे ब्लॉग लिखते हैं बारिश कब कहां किस तरह से आएगी यह तमाम चीज़े अपने फेस्बुक पेज़ पेज़ लिखते आ रहे हैं जो चने के लोग हैं जो प्रेडिक्शन्स रखते हैं वो काफी हद तक सही और स्पष्ट होती है जब हमने इन से संपर्क किया और यही सवाल इन से पूछा कि आखिर चने में बारिश कब आएगी तो उनका यह साफ दोर पर कहना था कि चने में आने वाले दो दिनों तक बारिश नहीं आने वाली है बारिश 20 जून 2019 के बाद ही चने में आएगी यही तक हमारी चान भी नहीं रुकी हमने गूगल वेदर का भी सहारा लिया विद गूगल वेदर के हिसाब से कर आप देखें तो चने में आज रात 11 बजे या फिर कल रात 11 बजे तक बारिश हो जाएगी यानि पूरे चने में बादल मंडराने लगे हैं बादल घने होने लगे हैं और इनके हिसाब से अगर आप देखें तो आज या फिर कल रात तक बारिश जरूर हो सकती है इसके बाद हमने देखा तो जो वेदर नेटवर्क है उसके हवाले से जो बात आ रही है सामने वो ये है कि 21 तारीक 21 जून क तक कंटिन्यू रहेगी इसे के साथ साथ जो सकाई मेट जो वेदर डिपार्टमेंट है उनकी भी अगर आप बात माने तो वो लोग भी यही कहते हैं कि 21 तारीक से लेके 24 तारीक तक यहां पर बारिश जरूर हो यानि अगर आप प्रदीब जौन जो की तामिलाडू वेदर मैं भी जिनको कहा जाता है उनकी बात सुने या फिर दवेदर नेटवर्क की बात सुने या फिर स्काई मेट या फिर गूगल वेदर के बात सुने ये तमाम लोग एक ही तरफ से इशारा कर रहे हैं कि आने वाले दो से तीन दिनों में चेन्ने में बारिश जरूर होएगी लेकिन एक तरह से जादा खुशी मनाने की बात नहीं है ये क्योंकि जितने भी बारिश होएगी वो इतनी नाकाफी होगी कि जो भी यहाँ पे नदी नाले हैं छोटे मोटे तालाब हैं वो नहीं भर पाएंगे जितना भी पानी आएगा वो धरा में ही एक तरह से सूख जाएगा क्योंकि जो जमीन है वो एक तरह से बंजर हो चुकी है सूख चुकी है तो जितना भी पानी आएगा वो सबसे पहले धरा में ही भरेगा उसके बात जो बचा हुआ पानी होगा वो शायद नदी नाले पर यहां की जो department है, यहां का जो सरकारी विभाग है, उसने कभी भी किसी भी तरह का यहां पर restoration का काम नहीं किया, यानि जो water bodies थी, उन पर किसी भी तरह की मरम्मत यहां पर नहीं होई है, तो जो 2015 में जो समस्या यहां के लोगों ने देखी थी, वो यह था कि बहुत ज़्यादा बारिश यहां पर होई, और जो आसपास के जो states हैं, उन लोगों ने भी पानी खोला था, और यहां के जो नदी नाले तालाब थे, जो water bodies थे, उनको ठीक तरह से restore नहीं किया गया, तो उनके गहराई ज़्यादा नहीं खोदी गई थी, तो इस वज़ह से पानी ज़्यादा बहने लगा, और वो पानी शहर के अंदर आ गया था, और जितना पानी समुंदर में गया, उसका तो हिसाब यह बताया जाता है, कि 300 TMC पानी था, यानि आने वाले 4-5 सालों तक भी अगर इस चेनई शहर में बारिश ना हो, तो इस पानी से काम चलाया जा सकता था, उसके बाद भी इस शहर के जो अधिकारी हैं, उन लोगोंने कोई भी सीख नहीं लई, इस जितने भी वाटर बॉडीज हैं, उन वाटर बॉडीज पे किसी भी दरह का काम नहीं किया, जो ग्रेटर चैनई बताया जाता है, वहाँ पर 4100 वाटर बॉडीज हैं, जिनकी जो कुल केपासिटी बताई जाती है, कि 120 TMC पानी वहाँ पर इखटा किया जा सकता है, सिर्फ और लेटर चैनई के वाटर बॉडीज में, लेकिन अगर आप उन वाटर बॉडीज की दश्चा देखें, कि वह कैसी हैं, तो वह एकदम निढ़ाल है, एकदम बेहाल है, वह इंतजार में हैं, किसी सरकारी बाबो, किसी NGO, किसी इंसान की नजर उन पर पड़े, और उन पर हो फिर से उनको फिर से दुरुस्त किया जाए, रेस्टॉर किया जाए, ऐसा कुछ नहीं हो पा रहा है, तमाम 4100 जो वाटर बॉडीज हैं, वो बहुत बुरी हालत में हैं, और जो चैनई में existing वाटर बॉडीज थी, उनमें कई जगहों पे घर, मकान बन गए हैं, बिल्डि किया जा सकता है, इस शेहर की जो खपत है साल भर में वो सिर्फ 40 T.M.C. पानी है, यानि अगर आने वाले तीन सालों तक भी बारिश नहीं होती है, तो यह शेहर इतना पानी इकटा कर सकता है, याने वाले तीन सालों तक यहां का काम चल सके, अगर आप इहां के बारिष को दर्च करें तो 1200 से लेके 1300 मिलिमीटर पानी यहां पर दर्च किया जाता है हर साल यानि इतना यहां पर बारिश होता है पिछले 200 दिनों में यहां पर बिल्कुल बारिश नहीं होई अगर यहां के जो विभाग है यहां का कि हालत इतनी बुरी हो चुकी है ये नहीं होती यानि अगर अगले साल भी बारिश ना आए तब भी ये शहर इतना capable है खुद से सक्षम है कि ये बिना बारिश के भी अपने शहर के लोगों को भरपूर पानी दे सकता था ये एक तरह से manmade crisis है ये एक तरह से कोता ही है यहां के विभाग की यहां के जो water management system है उसका एक failure इसको आप कह सकते हैं ये जो समस्या है ये कितनी गंभीर है इसको और थोड़ा से गहराई से आपको समझाने की कोशिश करते हैं ट्रकों से यहां पर पानी आता है जो छोटे मड़े जो इलाके हैं वहां पर उनको चार से पाच ही भरने को दिया जाता है आप तो ये हालत है कि सरफ दो घड़ों से जादा उनको नहीं भरने दिया जाता है वो भी पैसे दे कि आपको खरीदना पड़ता है थोड़ा सा जो आगे बढ़कर जो middle class है उसका ये कहना है कि उनके घरों में जो नल के लगे हैं वहां से पानी त जिनके पास पैसा है वो ट्रकों से पानी खरीदते हैं ट्रकों का पानी जो 1200 रुपे हुआ करता था आज वो 5000 रुपे उसकी कीमत हो चुकी है यानि अगर आप 5000 रुपे देते भी हैं तब भी आपको पानी नहीं मिलता है उसके लिए भी आपको 4-5 दिन का इंतजार करना प option उनको दे दिया गया है। उनका ये कहना है कि इतना स्वारा स्टाफ जब ऑफ़िस आता है तो पानी का crisis ज़्यादा वड़ता है और हमें पानी नहीं मिल पा रहा है। इन IT कंपनीज का ये भी कहना है कि इन्होंने सरकारी मदद की गौहार करी थी लेकिन सरकार की तरफ से जो IT के लोगों को घर से काम करने के जो बात है ये एकदम सरासर गलत है ये एक अखवा है जो खामाखाँ हमें बदनाम करने के लिए फैलाई गई है हम लोग IT कंपनीज के साथ जुड़े होएं उनके साथ संपर्क में है और जितना भी उनको पानी चाहिए हम उनको मुहया करा बाते आ रहे हैं, तो यह एक हमें बदनाम करने का एक प्लान है, उसका जो ऑपोजिशन है, यानि जो DMK के जो चीफ है, MK स्टालिन यानि करुना निदी जी के बेटे, उनका ये कहना है, मेलु मनी जी को इस्तीफा दे देना चाहिए, वो इस पूरे जो प्रॉब्लम है, इसको पहर को रूल किया, लेकिन इन दोलों ही पार्टी उसक ऐसा काम नहीं किया, कि यहाँ पर DM बनाए जा सके, या हपिर जो यहाँ पर Water Bodies, उनको साफ किया जा सके, उनको रेस्टॉर किया सके. स्कूल्स के गराब बात करें, स्कूल्स ने अपने बच्चों को चात्रों को ये कहा है कि अपने घर से दो-दो पोतने लेके आए, यानि आगर आपको दुबारे से रिफिल करना पड़े तो उस पर भी इनको समस्या हो रही है, स्कूल्स पे भी पानी नहीं है जो यहां का restaurant association है, उसने ये निर्णा लिया है कि दोपहर का जो खाना है, lunch है उसको हम बंद कर देंगे, सुबह नाश्ता और dinner के लिए ही restaurant खुलेंगे कुछ एक restaurant अभी भी खुले हैं, लेकिन association ने यही फैसला लिया है तो ये तमाम restaurants दोपहर को बंद हो जाएंगे उसके साथ साथ जो यहां का metro विभाग है, metro विभाग ने कुछ 15-20 दिन पहले ही जितने भी air condition plant थे, जिसको चलाने के लिए पानी के जरूरत होती थी वो भी बंद कर दिया है, यानि metro stations में अभी air condition नहीं चलता है दूसरी तरफ जो तमिलाडू की सरकार है, उसने यह एलान किया है 2400 MLD पानी ज्यादा छोड़ा जाएगा जब आपके पास पानी ही नहीं है, तो 2400 MLD एक साथ छोड़ कर ठीक है, आप क्या समझाना चाहते है, क्या दिखाना चाहते है और कहां से वो पानी आएगा, यानि जो पानी है उसको आपने पहले manage नहीं किया, जो पानी आपके पास available था, उसको आपने व्यर्थ किया आज जब आपके पास पानी नहीं है, तब आप ऐसे वाइदे कर रहे हैं जो संभव ही नहीं है, जितना भी चन्ने में पानी स्टोर किया जा सकता था या फिर था पानी, उसका एक प्रतीशत भी आज पानी नहीं है ये ground reality है, जितने भी श्रूत है पानी के, वो सब सूख चुके है लोग बाइकों पर घड़े बांद कर दर-दर भटक रहे हैं ताकि उनको कुछ पानी मिल जाए हमारे जो लालची बिल्डर हैं, हमारे जो लालची अधिकारी हैं या फिर कुछ राजनेता हैं जो इन तमाम कदी विदियों में हमेशा से लिप्त रहें, जो नहोंने नदियों के रास्तों को बंद कर दिया बड़ी बड़ी बिल्डिंगे बनाने में लोगों की मदद करी, एक तरह से खुद की जेबे गर्म करी नहीं और जो एको सिस्टम है, हिंदुस्तान का, जो एको सिस्टम है, एक शहर का, उसके साथ खेला जिसका रिजल्ट है वो आच्छे नहीं, बहुत बड़ा एक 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 अग्जाम्पल है इसको एक स्टडी माटिरियल बनाना चाहिए, इसके साथ देखना चाहिए कि एक ऐसा शहर जहां पर इतनी बारिश होती है पर उसमें समुद्र है हर तरह की यहां पर रेसॉर्स अवेलिबिल है तब भी इस शहर में सूखा आखिर पढ़ा तो क्यों पढ़ा जो सरकार है उस सरकार को भी यह सोचना चाहिए कि हम एक शॉट टर्म प्लान ना ले के आए बलकि लॉग टर्म प्लान ले के आए ताकि लोगों को इस समस्या से फिर से दोबारा जूजना ना पड़े बारिश जो नहीं होई है वो एक तरफ है लेकिन उसके अलावा भी कई सारे ऐसे मेथोड्स है जो अपनाए जा सकते थे पानी को स्टोर करने के लिए यानि 200 दिन इतना बड़ा समय नहीं होता है कि आपके शहर में सूखा पड़ जाए आकाला जाए आशा करते हैं कि जो चैने के लोगों की समस्या है वो जल से जल दूर हो जिस तरह से ये तमाम रिपोर्ट्स हमें बता रही हैं आने वाले एक या फिर दो दिन में यहां पर बारिश स्क्राइब जरूर करें ताकि आपको तमाम खबरें मिलती रहें जो हम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाते हैं धन्यवाद